वैसे इधर कोई दोसरा मंदिर है मंदिर उधर है और मस्जित उधर लेकिन मंदर तो बंद है भगवान के नाम पर देदे कुछ भगवान के नाम पर देदे भगवान के नाम पर देदे कुछ अब पंडित जी हो ना नहीं पेटा मैं पंडित नहीं हूँ लगता आप खलत जगह आगया हो यह गलत जगह है नहीं जगह तो सही है आप घलती से आगयो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या फिर यह मस्जिद है अल्ला का दर्बार है यह क्यों होते है जैसे मंदिर में आप बगवान की पूजा करते हो वैसे मस्जिद में अल्ला की अबादत करते हैं आप कोन हो मैं यहां का मौल्वी हूं मौल्वी मतलब जैसे मंदिर में पंडित होते हैं वैसे मस्जिद में मौल्वी हो तो आप दोनों सेमों? हाँ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं. आज मेरे दादाजी की बढर्सी है, आप प्लीज ए खाना का लीजी. मैं क्यों? क्योंकि आप मश्रीद के पंडेत हो ना? नहीं बिटा, यह खाना मेरे लिए नहीं है. पता है, यह खाना दादाजी के लिए. आप यह खाना इधर खाओगे, उन्हें वाप बटर चिकन मिलेगा. उन्होंनी एक साल से कुछनी खाया, आप प्लीज ए खाना खालीजी. तो मंदिर क्यों नहीं चले जाते? मैं गया था, मैंने बट ढूंडा, महां कोई भी नहीं था. वेटा, जो काम पंडित कर सकता है, वो मौलवी नहीं कर सकता. अभी आप इने तो कहा, कि आप दूनों सेम हो. खाना ही तो खाना है, इसमें लड़ू भी है. अर्या, बात समझ क्यों नहीं रहे हो. पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग हैं. आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं? फर्ज करो मैंने खा लिया, फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो. आप क्या पंडित जी से कम पावरफुल हो? तुम्हारा काम मंदिर में ही हो सकता, यहां नहीं. क्यों, मंदर और मस्जित में क्या फर्क है? तुम किस भगवान को मानते हो? शेव जी. तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं ना, यही फर्क भगवान और अल्ला हमें है. लेकिन मम्मी कैती है, कि सारे भगवान सेम हैं. वैसे अल्ला कितने है? अल्ला कितने है? अल्ला कितने है? तो आप इतने शौर कैसो कि भगवान और अल्ला सेम है. जैसे मेरा नाम राहूल है. मम्मी मेरे को टिककू बुलाती है. पापा मेरे को रॉकी बुलाते है. मेरे दोस मेरे को राहू बुलाते है. लेकिन हूतों में ही कि राहुल वैसे ही शिव्जी, अल्ला, हनुमान सब सीम ही है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते है अल्ला सिर्फ मर्जिद में ही मिलते है नहीं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते है इस सड़क पे? हाँ मॉल में? हाँ सबसी बजार में? मंदर में भी? बाइया तो फिर मज़र्द में भवान क्यों नहीं मल सकते? वैसे अगर मैं अल्ला से कुछ मांगना चाहू क्या वो मेरी बात सुनेगे? बिल्कुल! बिल्कुल सुनेगे! तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तयार है तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं? काउन सा लट्डू है? मेरे दादर जी विया में शे लट्डू से इश्वडू करते हैं पाँ सब को सम्मति ने भगवार और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसी गरीब को दे देना ओके बाए उम्र जहनत कभी कुछ ऐसा नसिखा पाई वो सच्चाई जो भूली आंखों में दिखाए कोश्मी भरे दिलों में नांधेरों का दिशा हो हर मजर में बशर में मौला तेरा ही गुमा हो जिश्मर अल्दा तेरो ना है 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 हलो हाँ पूजा अ मैं पंद्राभीस मिट लेट जाओंगी तुम पेशन को सलाइं चड़ा दो मैं भी आती हो कि कि पंदित जी ने क्या कहा बिस्मि लाइर रेमान निर रही्म राहुल तुम कहां गये थे दाध़ी को खाना के लने पुल मुल कर दो कर दो कर दो